इस वक्त मैं मौजूद हूँ पूर्व शिक्षा मंत्री Mewalal Choudhary के सरकारी आवास में। आप देख सकते हैं उनका सरकारी आवास जो है वह बंद है, बाहर मीडिया का जमावड़ा लगा हुआ है, अंदर खुद Mewalal Choudhary है वह किसी से मिल नहीं रही है। बाहर की तस्वीर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आप देख सकते हैं गुलदस्ता यहाँ काफ़ी पड़ा हुआ है। सुबह से लोग आ रहे थे, पिछले दो दिन से लोग आ रहे थे, बधाई दे रहे थे और गुलदस्ता भेंट कर रहे थे, लेकिन आज आखिरकार Mewalal Choudhary को इस्तीफा देना पड़ा। इस वक्त हमारे साथ BJP के प्रवक्ता हैं। सर, ये बताइए, ये चीज़ें पहले भी हो सकती थी,
देखिए, ऐसा है कि तीन चार पार्टियों का गठबंधन है, हर पार्टी का अपना अपने लिस्ट के हिसाब से मंत्री बने हैं और मुख्यमंत्री का प्रियोग्रेटिव होता है। दूसरी बात यह है कि विपक्ष के लोग बेफजूल का मान लीजिए किसी को इशू बना रहे हैं, ये तो इन पर कोई चार्जशीट नहीं था या फिर कोई हाईकोर्ट से ये सजा याफ्ता नहीं थे, उसके बावजूद भी अगर वो मोरल ग्राउंड पर इस्तीफा देते हैं तो इससे तो सीख लेनी चाहिए। एनडीए की सरकार करप्शन पर, क्राइम पर, कम्युनलिज्म पर जीरो टॉलरेंस रखती है, तो इसलिए विपक्ष को तो औंधे मुंह वो गिरे। ये, ये कोई होटवार जेल में बैठे।
लेकिन निगरानी के तरफ से इनको क्लीन चिट तो नहीं दिया गया था। और मुझे याद है 2017 में जब इनका इस्तीफा लिया गया था, उस समय विपक्ष की भूमिका में BJP थी और आप लोगों ने ही जांच की मांग की थी, राज्यपाल ने जांच किया था और जांच में सही पाया गया था जो Mewalal Choudhary पर आरोप लगे।
देखिए, देखिए मैं बार-बार कह रहा हूं कि मान लीजिए हाई कोर्ट से या चार्जशीट से या जो उसकी पूरी प्रक्रिया है, आरोप लगाना और सज़ा होना, जैसे लालू जी को सज़ा हुई, वो होटवार जेल में है, सज़ा याफ्ता है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर मोरल ग्राउंड पर इन्होंने रिज़ाइन किया है तो इससे तो सीख लेनी चाहिए।
लेकिन फजीहत तो हो गई ना, सरकार की फजीहत तो हो गई, एनडीए सरकार की फजीहत तो हो गई।
क्या है इसको आप ये क्यों नहीं मानते हैं कि आपने कुछ बात उठाया और उठाया और हमको ऐसा लगा कि मोरल ग्राउंड पर आप उठा रहे हैं, गलत ही उठा रहे हैं, लेकिन तत्काल हमको लगा कि नहीं मुझे रिजाइन कर देना चाहिए, तो ये तो, ये तो इससे तो सीख लें।
सर, सवाल तो यह है ना कि आखिर हम ऐसे व्यक्ति को, ऐसे नेता को क्यों बनाए जिस पर अभी भी निगरानी के तरफ से जिसको क्लीन चिट नहीं मिली है।
देखिए, मैं बार-बार कह रहा हूं कि जांच की एक प्रक्रिया है, जांच का एक प्रोसेस है, वो प्रोसेस में जब कोई सज़ा याफ्ता होता है तब वो दोषी ठहराया जाता है। केवल आरोप लगा देना या केस करना या उस प्रक्रिया में चले जाने से कोई आरोपित होता नहीं।
सर, आपकी सरकार थी, राज्यपाल ने खुद जांच किया था और उन्होंने पाया था कि जो आरोप लगे हैं वह बिल्कुल सही है।
मैं तो कह रहा हूं कि जो भी प्रोसेस था, जो भी प्रक्रिया था, अगर उन्होंने आज मोरल ग्राउंड पर इस्तीफा दे दिया तो इससे सीख लेनी चाहिए विपक्ष के लोगों को। कल जो विपक्ष के लोग ये कहते थे कि आपने क्यों मंत्री बनाया, बार-बार मैं कह रहा हूं कि एनडीए की सरकार है, चार पार्टी की सरकार है, हर पार्टी के अपने अपने लोग हैं, तो उस हिसाब से मान लीजिए उन वो ओथ लिए या ये मुख्यमंत्री जी का प्रियोग्रेटिव होता है कि किनको बनाएंगे मंत्री, किनको नहीं बनाएंगे। उसके बावजूद भी अगर ऐसा लगा कि उन पर कुछ सवालात उठ रहे हैं और उन्होंने मोरल ग्राउंड पर, अगर
नीतीश कुमार को नहीं बनाना चाहिए था।
अब ये मैं कैसे, ये मैं कैसे कह सकता हूँ? मैं बार बार कह मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि मुख्यमंत्री जी का प्रियोग्रेटिव होता है अपने मंत्री परिषद में मंत्रियों को बनाना, लेकिन जब मुख्यमंत्री जी करप्शन पर, क्राइम पर और कम्युनलिज्म पर जीरो टॉलरेंस रखते हैं और सही या गलत अगर कोई आरोप लगा और उन्होंने मोरल ग्राउंड पर इस्तीफा दे दिया, तो इससे तो सीख विपक्ष के लोगों को लेनी चाहिए।
आप सहयोगी दल हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। चलिए हम मान लेते हैं कि Mewalal Choudhary ने मोरल ग्राउंड पर इस्तीफा दिया है। आप देख सकते हैं जब से यह अनाउंसमेंट हुआ था कि Mewalal Choudhary Bihar के अगले शिक्षा मंत्री होंगे, उसके बाद उनके सरकारी आवास पर लोगों का तांता लगा हुआ था, बधाई देने वाले लोगों का तांता लगा हुआ था, सभी गुलदस्ता लेकर आ रहे थे। और आज आप देख सकते हैं गुलदस्ता यूं ही रखा हुआ है और Mewalal Choudhary अपने सरकारी आवास में बंद है।